21 अप्रैल 2023 को एक बजट स्मार्टफोन आया था vivo T2X, जिसका प्राइस 12,000 के आसपास है। तो आज हम जानेंगे इस फोन में क्या प्रोस एंड कॉन्स देखने को मिलेगा, इस फोन में एक्सपर्ट ने कितना स्टार दिया है इस फोन को, और ये फोन आपको लेना चाहिए कि नहीं, ये सब जानेंगे हम इसी वीडियो में। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हाय, मैं रोशन, स्वागत है आपका 4kr tech में। प्रोस एंड कॉन्स जानने से पहले ये जान लेते हैं इसमें हमें क्या स्पेक्स देखने को मिलेगा। तो इसमें 7 नैनोमीटर का MediaTek Dimensity 6020 processor मिल जाएगा। इसमें 4 GB RAM, 128 GB internal storage मिल जाएगा। 6.58 इंच का IPS LCD मिल जाता है 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ। Brightness 650 nits, height 164 mm with 75.6 mm, thickness 8.1 mm, weight 184 grams और इसका बैक प्लास्टिक मटेरियल से बना है। ये डुअल रियर कैमरा सेटअप के साथ आता है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा और 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा। इसके रियर कैमरा और फ्रंट कैमरा दोनों से फुल HD video record कर सकते हैं। इसमें 5000 mAh की बैटरी 18 वाट फास्ट चार्जिंग के साथ आता है। इसमें 5G, 4G, 3G, 2G ये सारे नेटवर्क सपोर्ट करता है। FM radio भी है। ऑडियो जैक में 3.5 mm का ऑडियो जैक मिल जाएगा। फिंगरप्रिंट सेंसर है, फिंगरप्रिंट सेंसर पोजीशन साइड में है। तो इसमें ये सारे चीज देखने को मिल जाएगा। मेरे हिसाब से ये फोन इस प्राइस रेट में ठीक ठाक है, उतना खास नहीं है, क्योंकि इसमें 4 GB RAM दिया है और इसका कैमरा भी उतना अच्छा नहीं है। अब देखते हैं एक्सपर्ट से इस फोन को कितना रेटिंग मिला है और इस फोन के यूजर ने इस फोन के बारे में क्या प्रोस एंड कॉन्स बताया है। तो इस फोन का रेटिंग है 3.5 आउट ऑफ 5। डिजाइन को मिला है 4 स्टार, डिस्प्ले को मिला है 4 स्टार, सॉफ्टवेयर को 3.5 स्टार, कैमरा को 3.5 स्टार, परफॉर्मेंस को 3.5 स्टार और बैटरी को भी 3.5 स्टार। अब देखते हैं इस फोन में क्या प्रोस एंड कॉन्स देखने को मिलेगा। तो बहुत अच्छा ब्राइट एमोलेड डिस्प्ले है इसका, गुड बैटरी लाइफ मिल जाता है, कैपेबल कैमराज इन डे लाइट और डिसेंट परफॉर्मेंस है इसका। कॉन्स, लो लाइट फोटोग्राफी और भी बेहतर हो सकता था, कोई स्टीरियो स्पीकर्स नहीं है इसमें, ब्लोटवेयर और पुश नोटिफिकेशन, ये सारे इसका कॉन्स है। तो ये है पब्लिक रिव्यूज। अब आप सोचेंगे ये फोन लेना चाहिए कि नहीं, तो मेरे ख्याल से यदि आप सिर्फ vivo का स्मार्टफोन चलाना पसंद करते तो आप ये फोन ले सकते हैं, क्योंकि इतना भी बुरा फोन नहीं है ये। नहीं तो इस प्राइस रेट में और भी बहुत सारे स्मार्टफोन मिल जाएंगे जिसमें इससे भी ज़्यादा स्पेक्स मिल जाएगा। बाकी आप समझ ही गए होंगे। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।